हेलो एवरीवन, आज है ट्वेंटी सेवेंथ अप्रैल और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Hindustan Unilever के बारे में। देखिए, इन्फ्लेशन ज़रूर बढ़ रहा है और उसके साथ साथ आने वाले समय में जो चीज़ों के दाम है वो बढ़ने वाले हैं। HUL की भी कई सारी प्रोडक्ट है जिनके दाम ऑलरेडी बढ़े हुए हैं और बढ़ते रहेंगे, क्योंकि वो ऐसी प्रोडक्ट बनाते हैं। देखो, इनकी पकड़ है भैया मार्केट पे, ठीक है। अगर दाम बढ़ेंगे भी तो भी लोग खरीदारी करेंगे, क्योंकि ऐसी चीज़ बनाते हैं ये लोग जो नेसेसिटी है। साबुन, टूथपेस्ट की अगर हम बात करें, नेसेसिटी है ये। चाहे हम बात करने जाए भैया यहाँ पर अगर हम और भी कई सारी चीज़ों की बात करें, सारी इनकी नेसेसिटी है। वीडियो में उन सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो दो हज़ार एक सौ पैंतालीस रुपये का शेयर है ये, और पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो पिछले एक महीने में Hindustan Unilever के शेयर में दस परसेंट का ग्रोथ है। एक हज़ार नौ सौ पचास से तेज़ी बनी थी, टूट गया, वापस तेज़ी बन रही है। एक साल की अगर हम बात करें तो पिछले एक साल में दस परसेंट की गिरावट है, बहुत बड़े लेवल से टूट कर आया है नीचे। देखो, मैंने पहले भी कहा था, आगे भी कहूंगा, दो हज़ार रुपये का लेवल मतलब खरीदारी का मौका HUL में, क्योंकि देखो कंपनी बहुत बड़ी कंपनी है, आप इस कंपनी को इग्नोर नहीं कर सकते। प्राइसिंग पावर है इनके पास, चीज़ों के दाम बढ़ा सकते हैं ये, फिर भी इनकी बिक्री कम नहीं होगी बल्कि बढ़ती रहेगी। अगर मैं आपकी इनकी वेबसाइट पे ले चलूं तो ये Hindustan Unilever की ये वेबसाइट है। इनकी ब्रांड्स पे अगर आप चाहो कौन कौन सी चीज़ें हैं, तो भैया विल विल से लेकर बूस्ट से लेकर चाय, देखो भैया चाय पीना लोग छोड़ेंगे नहीं, चाहे वो रेड लेबल भी इन्हीं की है, ब्रुक बॉन्ड भी इन्हीं का है, थ्री रोजेस जो ब्रांड है वो भी इन्हीं का है, ब्रश करना कोई नहीं छोड़ेगा, क्लोजअप की बात करें हम वो भी इन्हीं का है, आइसक्रीम वगैरह देखो गर्मियों में इनके जो आइसक्रीम है कॉर्नेटो से लेकर कई सारे और दो तीन ब्रांड्स हैं, वहाँ पर आपको तेज़ी देखने को मिल सकती है। इतना ही नहीं, डोमेक्स, डव साबुन की अगर हम बात करें, क्लिनिक प्लस की हम बात करें, फेयर एंड लवली की बात करें, वो भी इन्हीं की है। इतना ही नहीं, अभी हेलमेंस की बात करें, हॉर्लिक्स की बात करो आप, इन्हीं की है। किसान की बात करें हम, किसान केचप वगैरह, नॉर सूप वगैरह, क्वालिटी वॉल्स आइसक्रीम जैसे कि मैंने पहले ही कहा, लैक्मे से लेकर लाइफ बॉय से लेकर लिप्टॉन से लेकर लिरिल्स से लेकर लक्स से लेकर पियर्स से लेकर पेप्सोडेंट तक, ये वो कंपनी है जो इतनी बड़ी और बेहतरीन प्रोडक्ट को मैनेज करती है। पॉन्ड्स की बात करो, रिन की बात करो, सर्फ एक्सेल की बात करो, विम की बात करो, ट्रेसमे की बात करो, सब इन्हीं का है। तो ये बहुत बड़े प्रोडक्ट पोर्टफोलियो के साथ आते हैं और यही वजह है कि इनका जो प्रॉफिट है वो भी बढ़ रहा है। साल दर साल इनके रेवेन्यू और प्रॉफिट दोनों बढ़ रहे हैं। इस बार इनका जो प्रॉफिट हुआ है वो दो हज़ार तीन सौ करोड़ का है, रेवेन्यू तेरह हजार चार सौ पैंसठ करोड़ के आसपास का है। ग्रोथ है यहाँ पर 8.60% का ग्रोथ आया है इनके प्रॉफिट में, क्योंकि पिछले साल इनका प्रॉफिट 2145 करोड़ का था, इस बार 2327 करोड़ का है। इवन पिछले क्वार्टर में इनका प्रॉफिट 2245 करोड़ का था। तो पिछले क्वार्टर से कंपेयर करो या पिछले साल से कंपेयर करो, प्रॉफिट में इंप्रूवमेंट है, रेवेन्यू में भी बड़ा इंप्रूवमेंट है। 12,132 करोड़ का रेवेन्यू अब पहुंच चुका है 13,465 करोड़। तो रेवेन्यू इनके बढ़ रहे हैं, प्रॉफिट्स इनके बढ़ रहे हैं और ये बढ़ते ही रहेंगे। लार्ज कैप शेयर है, 5 लाख करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप हमें देखने को मिल रहा है। यहां पर अगर हम बात करने जाएं तो जैसे कि मैंने कहा कि अच्छे प्रॉफिट्स भैया, 13,000 करोड़ से भी ज्यादा का प्रॉफिट इन सॉरी इनका रेवेन्यू आ चुका है और प्रॉफिट तो बढ़ता ही जा रहा है, बढ़ता ही जा रहा है हर साल हर क्वार्टर में। HUL में अगर हम देखें तो according to money control user 25% लोग कह रहे हैं बेच दो और 68% लोग कह रहे हैं खरीदो, 7% लोग होल्ड करने की नसीहत भी दे रहे हैं। रेवेन्यू तो आप देखो भैया बढ़ ही रहे हैं और अभी फाइनेंशियल ईयर 2022 में हालांकि रिजल्ट्स आ चुके हैं, उसके बाद ये रेवेन्यू और बढ़ते हुए नजर आ सकते हैं आपको। आराम से 50,000 करोड़ के आसपास का रेवेन्यू होगा, उससे ज़्यादा भी हो सकता है। और जहां तक बात है प्रॉफिट्स की, प्रॉफिट 9,000 करोड़ के आसपास हो सकता है। तो कंपनी भैया बेहतरीन परफॉर्मेंस दिखा रही है, बेहतरीन पैसा कमा रही है। और जैसे कि मैंने कहा कि इतनी बड़ी ब्रांड्स है इन कंपनियों की कि प्राइसिंग पावर है। अगर कोई मॉल में जाएगा या ऑनलाइन भी शॉपिंग करेगा, 3-4 रुपए प्राइस अगर बढ़ा भी देंगे तो लोगों को उतना फ़र्क नहीं पड़ेगा, लोग खरीदारी करेंगे, लेकिन इनको बहुत बड़ा फ़र्क पड़ेगा। हालांकि जो उन्होंने प्राइस बढ़ाई भी है, बहुत सारी प्रोडक्ट पे इन्होंने 2-2 3-3 रुपए की कीमतें बढ़ाई है, जिसका असर ये हो सकता है कि आने वाले दिनों में डेफिनेटली इनके रेवेन्यू के साथ साथ प्रॉफिट बढ़ते नजर आ सकते हैं। खरीदारी करने का सही मौका भी है क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है। अच्छा डिविडेंड पेइंग शेयर है, लॉन्ग टर्म में एफडी से भी अच्छा पैसा बनाकर दिया है। 78% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। HUL में डेफिनेटली प्रमोटर के पास बहुत सारी होल्डिंग नजर आती है, 61.90% की होल्डिंग प्रमोटर के पास है। म्यूचुअल फंड ने खरीदारी करी है, 3.24% की होल्डिंग 3.64% पर आ चुकी है। डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन ने भी खरीदारी करी है, 7.62% की होल्डिंग 7.97% पर आ चुकी है। और एफआईएल्स ने बिकवाली करी है, 14.71% की होल्डिंग 13.66% पर है। रिटेल और अदर्स को मिला के 12.83% की होल्डिंग है।
देखो HUL अगर हम देखें तो पहली चीज़ डिविडेंड तो ये अच्छा पे कर ही रहा है। पिछले साल इन्होंने दो बार डिविडेंड पे किया था, पहले सत्रह रुपये फिर पंद्रह रुपये। 2020 में भी पहले साढ़े नौ, नौ रुपये का डिविडेंड पे किया था, फिर चौदह रुपये का किया था। इस बार भी कंपनी डिविडेंड और कह सकते हो कि अच्छे रिजल्ट्स दिखा सकती है, हालांकि दिखा दिए इन्होंने। बोनस अगर हम देखें तो आखिरी बार 1991 में दिया था, उसके बाद बोनस नहीं दिया है इस कंपनी ने, वरना इससे पहले अगर आप देखो तो भैया अच्छे खासे बोनस नजर आते थे इनके। स्प्लिट की बात करें तो साल 2000 में ये एक बार स्प्लिट भी हो चुका है। देखो HUL मुझे पसंद आता है, मैं मानता हूं कि FMCG का दमदार खिलाड़ी है और काफ़ी लोग इससे फ्रस्ट्रेट भी हो गए हैं क्योंकि लंबे समय से ये मूव नहीं कर रहा है। लेकिन देखो लॉन्ग टर्म का अगर प्लान लेके चलोगे तो डेफिनेटली मूवमेंट देखने को मिलेगी। और मैंने पहले भी कहा था कि अगर आप लंबे समय के लिए निवेशित रहना चाहो तो ही यहाँ पे खरीदारी करना। और दूसरी बात यह कि दो हज़ार रुपये का लेवल नज़र में रखिएगा, वहाँ पे बाइंग आपको देखने को मिलेगी। तो HUL अभी रिजल्ट्स आए हैं और मुझे लगता है कि नतीजे आने के बाद रफ्तार ज़रूर पकड़ी थी। आज के दिन में अगर आप देखो तो टूट गया था, लेकिन रिजल्ट्स अच्छे आए, वापस भागना शुरू किया। लेकिन मैं ये नहीं कहूँगा कि जाके खरीद लो, क्योंकि लगता है, क्योंकि देखो एक चीज़ ये होती है, कई सारे शेयर्स में देखने को मिला है कि जब भी नतीजे आए हैं एक प्रॉफिट बुकिंग आई है और वो हेल्दी करेक्शन आया है, लेकिन उसके बाद तेज़ी भी आई है। हाल फिलहाल में रिजल्ट्स आए हैं इनके, अभी करेक्शन आ सकता है एक दो दिन में, लेकिन जो खरीदारी के मौके हैं वो दो हज़ार रुपये के आसपास है। वहाँ अगर मिलता है तब तो इसको दबोच लेना चाहिए। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आए हो तो लाइक करो, शेयर करो। चैनल पर अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Hindustan Unilever के बारे में और जो रिजल्ट्स अभी निकल कर आए हैं मार्च क्वार्टर के, उसके बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.